नमस्कार दोस्तों दोस्तों स्वागत करती हूँ आप सबका मेरी चैनल कहानी गोल्ड में अगर कहानी आपको अच्छी लग रही हो तो वीडियो को एक लाइक जरूर करें और आपके कोई भी सुझा हो तो हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं तो आईए सुनते हैं मालती जोशी जी की कहानियों के स्रिंख्रा में एक और नई कहानी कहानी का शिर्षक है हर ख्वाइश पर दम निकले मगर जब कहने पे आई हूँ तो समझ में ही नहीं आता कि अपने अधूरे अर्मानों की दास्तान कहां से शुरू करूँ चुकि हर दिन का आगाज सुबह से होता है मैं भी अपने अफ्साने के शुरूआत सुबह से ही कर रही हूँ सुबह जिसे लेकर कवी और शायरों ने जाने क्या-क्या लिख रखा है लेकिन शहरी जिंदगी की सुबह किवल अख़बार में सिमट कर रहे गई है अख़बार हम लोग भी खरीदते हैं इसलिए कि दुनिया के हाल-चाल से बाख़बर रह सके चार आदमियों के बीच में बॉडम की तरह मूँ सीकर न बैठना पड़े दुनिया जानती है कि अख़बार पढ़ने का सबसे मौजू समय सुबह ही होता है इस वक्त शरीर हलका और दिमाग बेफिक्र होता है एक भरे पूरे दिन की आगवानी के लिए लेकिन हमारी बदकिस्मती देखिए अख़बार ने जैसे दस बजे से पहले नीचे उतरने की कसम खार रखी है दस बजे उपर वाले शर्मा जी चश्मे के सीसे को धोती के छोर से पोश्टे हुए अख़बार लेकर नीचे उतरते हैं उस समय दिल तो होता है पर शहरी तहजीब के मारे हम हैं हस्ते हुए अख़बार ले लेते हैं और बात आई गई हो जाती है अब बताईए दस बजे किस शरीफ आदमी या औरत के पास अख़बार के लिए वक्त होता है हाथ तो घड़ी के सुई की होड़ करते होते हैं मैं तो खेर थोड़ा दिन में पढ़ भी लेती हूँ पर मेरे पती दिव शाम को दिन भर की आपा धाबी से इतने धख जाते हैं कि दुनिया तो दूर घर का भी हाल कहूं तो काटने दोड़ते हैं राजा के बगीचे से सोने के सिफ चोरी हो जाते थे या कहानी तो सबने सुनी होगी कहानी के चोर की तरह हमें भी अखबार के आने का पता ही नहीं चलता कई बार एलार्म लगा कर नेट भी खराब की पर पता नहीं कैसे अखबार उपर ही पहुच जाता था वैसे दुनिया जहान के हाल चाल जानने का एक और नायाब तरीका आज हम लोगों के पास है वह है रेडियो आपको जानकर खुशी होगी कि ना सिर्फ हमारे पास बलकि हमारे पड़ोसियों के पास भी रेडियो है यह सिर्फ अपने सितारों का कसूर है कि हम उसे सुनने से महरूम रह जाते हैं क्योंकि जिस समय दाई और वाले चोपड़ा साहब नियो सुनते हैं उनके बच्चे हमारे यहां फर्माईशे नगमे सुनने के लिए जम जाते हैं और उनकी भी दाग देनी पड़ती है चोपड़ा साहब की हिंदी अंग्रेजरी उर्दो सभी बुलेटिन सुनते हैं गोया उन्हें अंदेशा रहता है कि इतनी देर में कहीं न कहीं इनकलाब या शैलाब तो आही गया होगा हपतों की इंतजारी के बाद जब कोई पसंदीदा ड्रामा रेडियो पर आने को होता है हम लोग जल्दी से खापी कर ड्रॉइंग रूम में इकट्थे हो जाते हैं उसी समय सामने वाले मोडग जी की स्रीमती जी दर्वाजे पर आखड़ी होती है एक जमाना हुआ जब वे संगीत सेखती थी हमारी बदकिस्मती से उनके उस्ताज जी उसी दिन रेडियो पर गाने को होते है मोडग जी का घराना औरंग जेबी होने की वज़े से उन्हें हमारी याद आ जाती है उस्ताज जी तो खेर जैसे भी है पर मिसिस मोडग दाद ऐसे देती है गोया तान सेन के बाद मुल्क में यही एक आवाज पैदा हुई है एक से ढर्रे पर चलने वाली मिडल क्लास के जिन्दगी में रंग भरती है कभी गभार आने वाली चिठियां चिठियां मेरे यहां भी आती हैं जिसमें आम तोर पर खर्चे की तंगी तबियत की नासाजी या नई पीड़ी की बेहुद्गियों का जिक्र रहता है पर कभी कभी कोई गैर मामूली खत भी होता है कभी कोई खुशखबरी होती है और मैं सोचती हूँ कि शाम को वे जब जिन्दगी से हारे हुए जुवारी की तरह आराम कुर्से पर निड़ाल हो जाएंगे तब यह खुशखबरी सुना कर थोड़ी देर के लिए ही सही उनके चहरे पर रौनक देख सकूंगी कोई चिठ्ठी गमगीन भी होती है सोचती हूँ खाने पीने से छुट्टी पाकर रात को धीरे से कहूंगी जिससे हादसा कम से कम महसूस हो पर भला हो इन पड़ोसियों का वे मुझे इस तरह की कोई तकलीफ नहीं उठाने देते उनका चुस्त सेंसर बूर्ड हर बात की खबर रखता है जिस समय बच्चों के पापा पंचर साइकिल घसीटते हुए दुनिया भर की बेजारी चेहरे पर ओड़कर घर में दाखिल होते हैं उन्हें या ताजा खबर सुना दी जाती है उस समय वे गम या खुशी के संगी दाइरे से इतने उपर होते हैं कि एक खास दिन एक खास खबर बेमानी होकर रह जाती है चिठ्ठियां ही नहीं इस घर में आने वाले इंसान तक सेंसर होते हैं इनके कई दोस्तों ने या घर ही इसले छोड़ दिया कि वे इस प्रेक्षक गैलरी को बरदाश नहीं कर सकते थे मेरी तमन नाओं का सबसे दर्दनाख खश थब होता है जब हम कोई पिक्चर देखने जाते हैं बनती कोशिश हम लोग अपना प्रोग्राम चुपचा भी बनाते हैं नहीं तो हमारे सादत मंद पड़ोसी अमुक फिल्म वाहियात है अमुक लचर है अमुक जरूर देखिए जैसे सुझाओं की जड़ी लगा देते हैं कातिल का नाम बता कर सस्पेंस, फिल्मों का खून करना इनके बाएं हाथ का खेल है समाजिक फिल्मों की कहानी भी मैं एक्टिंग के सुनाने से ये बाज नहीं आते हम लाग शुपाएं पर मुझे दोनों वक्त की रोटी सेखते देख या दूद वाले से ज़ादा दूद लेते देख पड़ोसी प्रोग्राम को भाफी लेते हैं फिर बच्चे हैं जो पापा को मम्मी की सारी पर प्रेस करते देख लेते हैं और सारे पास पड़ोस में यह खुशखबरी फैला देते हैं पडोसियों के सुझाव और बच्चों से दामन छुडा कर हम जैसे तैसे सड़क पर आभी जाते हैं तो भी बात बनती नहीं, रास्ते भर बहस करते हुए हम सिनेमा हॉल में दाखिल होते हैं बहस का विशय पिक्चर का चुना होता है और बदकिस्मती से मैं कोई नाम सजस्ट कर देती हूँ सिनेमा देखते वक पूरे समय मेरा ध्यान हिरोईन के जूडों की ओर रहता है जिने उपर वालों की प्रभा मुझसे सेखना चाहती है राजो को हीरो के स्वेटर की तलाश होती है जिसकी तारीफ गजोधर रोज करता है जिस समय में स्वेटर परदे पर आता मेरा जी करता है राजो की आखों पर हाथ रख दूँ तीन घंटे बाद बाहर निकलते ही ये बरस पढ़ते हैं वाह क्या चॉइस है तुम्हारी मैं चुप करके रह जाती हूँ क्योंकि चॉइस मेरी नहीं निसिस मोडक की होती है मो लटकाए हम लोग लोटते हैं दरवाजे से ही गिराव शुरू हो जाता है कौनसे पिक्चर देखी कैसी थी अमोग गाना कैसा था? हीरो कितना बॉडम था? इसका एंड यूँ भी हो सकता था? ये अंदर से चीखते हैं मैंने कहा जरा घड़ी देखो कल की छुट्टी थोड़े ही है भीर छट जाती है और मैं सहमी सी अंदर जाती हूँ इस टूप पर खाना गरम करके सबको आवास देती हूँ हम लोग चुपचाप से जुका कर इस तरह खाने लगते हैं जैसे पिक्चर देखकर नहीं किसी को दफना करके लोटे हूँ एक पिक्चर इंजॉय करने की हसरत दिल में अब भी बाकी है